एक बार फिर से students का यहाँ पे assignment का reject list, notice और reject list यहाँ पे release हो चुगा है आप सब को बता दू, rejected होनी का कारण क्या होता है आपकी different handwriting और typed assignment दोस्तों आप इस वीडियो के साथ प्लीज जरूर बने रहे हैं क्योंकि यहाँ पे आप सब के लिए आपका reject assignment का list और students का list आ चुका है और उसे के साथ हैदराबाज regional center, कुलकाता regional center, पूनिय regional center और अलग-अलग notice निकल के आ रहे हैं आप सब के workshop और आपके examination से related तो दोस्तों प्लीज जरूर से जरूर हमारे साथ बने रहे हैं और आप सब को बता दूं कि online classes यहाँ पे workshop के लिए schedule किये गए हैं इंद्रा गाधी open university के तरप से यहाँ पे schedule किये गए हैं वो classes आपके चल रहे हैं आप इसे attend करना ना पुले आप इसे attend कर सकते हैं Facebook के तरू जो यहाँ पे link दिया गया है आप देख सकते हूँ कि Facebook के लिए यहाँ पे link जो है जारी की गए है तो आप इसे इसके तरू आप meeting ID के तरू जाके पहुंच के यहाँ पे meeting ID और Pass code भी दिया हुआ है इसके तुरू आप यहाँ पे पहुँचके अपना वर्क्शॉप अटेंड कर सकते हैं और उसे के साथ आपको बता दू कि Google Meet के तुरू भी यहाँ पे क्लासेस किये जा रहे हैं 18 तारिक से यह क्लासेस सुरू है यानि 18 जन्वरी से और देखें यह क्लासेस चलते ही आ रहे हैं और तीस तारिकों अंतिमी क्लासेस होंगे तो आप इस क्लासेस में जरूर अटेंड करें यह हैं ओनलाइन वर्क्शॉप 1428 जुलाई 2019 जन्मरी बैच के लिए तो प्लीज आप इसे ध्यान से देखें वरना आप मिस कर जाओगे ओनलाइन सारी चीज़े हो रहे हैं जैसे कि आपको बता दू ओनलाइन इग्जामिनेशन के बारे में हम बात करें तो क्या सबकी इग्जामिनेशन से ओनलाइन होंगे या कुछी कैंडिडेट के इग्जामिनेशन से ओनलाइन होंगे Notice जिसके हिसाब से release हो रही है जिस हिसाब से students के यहाँ पे आपको बता दू कि guideline release होई है B.S.A. Learning के लिए और उसी के साथ अलग-अलग practicals के भी online practicals के जो भी detail और guideline निकल रही है वो maximum जो है आपके old batches यानि की final year के candidate के लिए निकल रही है यहाँ पे promoted students और जन्वरी sessions का कहीं यहाँ पे जिक्र नहीं हो रहा तो क्या सिर्फ यहाँ पे final year के examinations फारवरी में conduct किरवाए जाएंगे और जन्वरी session को promotion मिलेगा या फिर किसी को promotion नहीं मिलेगा इगनू क्या कहना चाहता है इगनू एक बहुत बड़ी confusion यहाँ पे create कर रहा है सबसे important बात कि tentative date sheet tentative date sheet चो release हुई थी एक जन्वरी को release हुई थी अब ही तक इगनू ने इसे क्यों नहीं confirm date sheet में change किया tentative date sheet से ही क्या examinations होंगी? कभी नहीं tentative date sheet कभी भी आपको यह examination जब तक confirm date sheet रिलीज नहीं होती examinations नहीं होंगे बात करें इस notice के इस notice में बहुत जादा गड़बड़ी है बहुत सारी courses इसमें include नहीं किये गए है बहुत सारी program code जो आप देख रहे हैं इतने सारी program code उसमें सारी program code नहीं मिल रहे है students इस बात को लेकर परिशान है तो आप परिशान ना हुए क्योंकि जो courses है ना वो update किये जाएंगे क्योंकि यह tentative date sheet है दोसरी बात यहाँ पे candidate के examinations के जो date दिये हुए है उसके हिसाब से 8 फरवरी को 8 फरवरी 2021 यानि सुम बार से examination चुरू होने की बात है लेकिन hot ticket के बात करें तो hot ticket आपको बता दू सिर्फ एक ही link यहाँ पे खुला होगा है और वो link है आपका यहाँ पे पाइनल लेर के candidate के लिए जो भी candidate जून 2020 के examinations पर बैटने वादे थे उन सब candidate के लिए यह examinations का आपको बता दू यह hot ticket है और इस hot ticket में सिर्फ उन्ही candidate का आपका यहाँ पे admit card release होगा जो यहाँ पे जून में बैटने वाले थे लेकिन अभी भी उनका admit card जो है वो release नहीं हो रहा और release हो भी रहा है तो पुराने date के साथ पुराने examinations date के साथ तो यह सारी problem है तो यह problem आपको paste करवा रहा है इगनू इगनू यह चाज़ क्लियर नहीं करवा रहा क्योंकि अगर आप सब के लिए examinations के तारिक आठ तारिक से होते तो आपको बता दू admit card दस दिन पहले ही release हो जाते है और final date sheet भी दे दी जाती अलग-अलग regional centers तक है यह date sheet पहुँचा दी जाती है लेकिन आप किसी भी regional centers पे जाओ तो आपको कोई भी यहाँ पे आपको date sheet जो है नहीं मिलेगी तो final date sheet रिलीज नहीं हुई है आप इसको देखे चिंता मत किरे date sheet जैसे ही आती है आपको बताऊंगे और उसी के साथ जो candidate यहाँ पे अपने term and examination form के status को नहीं देख रहे हैं और अपनी grade cards विगेरा चेक नहीं करे हैं प्लीज जल्दी से चेक कर लीजे क्योंकि अगर आप किसी भी subject में fail हैं तो आप अभी examination form submit कर सकते हैं और उसी के साथ साथ ही बता दूँ यहाँ पे आप जैसे ही अपने ID पे login होते हैं आपको यहाँ assignment submission का status मिलता है कुछ candidate का यहाँ पे जो है different handwriting और typed assignment के वज़े से reject हो गया मैं नहीं चाहते हैं कि आप भी rejected हो जाए क्योंकि आपने google form के थुरू google form के थुरू आपने जो update किया था assignment उसमें बहुत सारे लोगों का different handwriting उन्हें लगा जो यहाँ पे reason जो बताया गया है क्योंकि मैं नाम नहीं दिखा सकती students का पर यहाँ पे आप देख सकते हैं इग्नु का ही यह सारा role code course जो है और यहाँ पे यह बताया गया है reason जो बताया गया है different handwriting, different handwriting, tight assignment और यह सारी चीज़े और file size more than 25 MB बहुत सारी लोग जो है ना file size काफी heavy बना रहे थे और 25 MB से जादा के तो यहाँ पे यह mention किया गये था 25 MB से जादा के file size नहीं upload कर सकते maximum लोगों को जो बताया गया है दिक्कत वो है यहाँ पे different handwriting तो आप यह बात ध्याँ से सुन लो आप एक ही writing पे लिखो आप अपने assignment खुझ से करो खुझ से करो और अपनी writing पे करना सबसे अच्छा होता है submit जो आपका है 4 assignment in 1 PDF एक reason यह भी बताया गया आपने 4 assignment एक साथ ही जमा कर दी एक ही PDF में तो यह आपके लिए फिर एक मुसिबत हो सकती है आपका यहाँ result हो गया जैसे इस candidate का हुआ तो क्या आपने 4-5 assignment एक ही PDF में अप्रोड कर दी है तो आपका भी assignment का status इसलिए maybe not found हो सकता है आपका assignment का status update कब कब होता है सबसे पहली बात बहुत से हैं लोग इस बात को लेके परिशान है तो आप assignment status चक केज़े अगर आपका not found बटा रहा है इसका reason 2 हो सकता है या फिर अभी तक आपका update नहीं हुआ है या फिर आपने यहाँ पे update सही से नहीं किया है और आपके द्वारा जो अगर आपने offline submit किया है तो अभी तक number update नहीं हुआ है थोड़ा समय लग रहा है क्योंकि इगनू के पास बहुत सारा काम ऐसा pending है काफी students के लिए देरी भी हो रही है तो आप इसके लिए बिल्कुल भी attention नहीं लग रहा है तो आपके पास सिर्फ आपका receipt होना चाहिए अगर आपके पास सिर्फ receipt है ना तो फिर आप इगनू के द्वारा आप number ले सकते हो दूसरी receipt है जो है आपको ये रखने थे आपने जब examinations के लिए term and examinations के लिए form fillip किया तो क्या आपने ये receipt लिया था ये आपके transaction यानि आपके amount आपके payment का receipt है ये चीज़े आपको यहाँ पे लिख दी गई है note down transaction reference number and proceed to payment gateway यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको transaction reference number keep note of the same for future correspondence आपको ये रखनी चाहिए future के लिए क्योंकि बहुत ऐसा reason हो जाता है कि student नहीं रख पाते और university फिर आपको कहती है कि आपने assignment submit नहीं किया था बहुत सारे लोगों का term and examination status नहीं show कर रहा होगा उसके पीछे reason ये होता है कि candidate जब 6 मेने बांद अपना status चेक करते हैं तो आपको generally show नहीं होगा examination form का status कुछ दिनों तक ही show होता है और कई दफा ऐसे होता है कि ये show नहीं करता लेकिर ऐसा नहीं है अगर आपका examination code जैसे कि आपको बता लू कि अगर आपका program code यहाँ पे show कर रहा है जैसे कि यहाँ show कर रहा examination form आपका तो सूचे कि हाँ examination form भी submit हो चुके है और आपको 72 गंटे के अंदर भी check करना होता है जैसे ही आपनी examination form भरा आपको 72 आउर्स के अंदर अपने ID पे login होके आपको check करना पड़ता है ताथ कि आपका यहाँ पे update हुआ है या नहीं ये साही चीज़े आप जरूर धिहार में दखे examination को लेकर अब हैदराबाद से नोटिस आई है जिसमें बताया गया है online आपका schedule online induction meeting induction meeting schedule along with the link of July 2020 learner जो जो जुलाई 2020 के learner है उनके लिए यहाँ पे बताया गया है गूगल मीट के ID दी गई है online सारी चीज़े हो रही है अब आप आप आगे देखा जाए कि कोज से candidate का examination होता है लेकिन जिस recording से यहाँ पे आ रहे हैं यहाँ पे जन्वारी सेशन के बाद तो बिल्कुल भी नहीं किजारी examinations के लिए notices में आगे जैसे ही कोई update आती है हम आपको ज़रूर बताएंगे प्लीज हमेशा continue channel के साथ बने रहे हैं bell icon दबना ना भूले thank you